हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे ये पालक की साग है, ये खड़ी पालक है। साग दो तरीके के होते, एक थोड़े से प्लेन पत्ते होते हैं और ये थोड़े कटीले पत्ते होते हैं। देखिए इस तरह ये ये पालक का साग है। सर्दियों में बहुत मिलता है और इसे खाना भी चाहिए। इसमें किसके लिए मैंने मटर ले लिया है हरा और ये हरी मिर्च है और ये है लहसुन। इसमें हम ये सारी चीज़ें डालेंगे और इसमें नमक और हल्दी, बस मुझे इतनी ही चीज़ डालनी है। इसके लिए मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाल दिया, सरसों का तेल है। फिर इसमें मैंने जो लहसुन काट के बारीक रखा था वो डाल दिया और हरी मिर्च डाल दी। इसको हम थोड़ा सा ब्राउन होने तक भूनेंगे। और ये जो पालक था, पालक का जो साग है, इसको मैंने धो के और बारीक बारीक काट दिया है। फिर उसके बाद मैंने इसे कढ़ाई में डाल देना है। सारे पालक को जो मैंने काटा था वो सब मैंने इसको इस कढ़ाई में डाल दिया है और इसे हम अच्छे से ऊपर नीचे करके और मिला के चलाते हुए इसे देखिए नीचे से गल रहा है तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। जो नीचे का लहसुन मिर्च था वो ऊपर आ जाएगा और उसके हम एक से दो मिनट के लिए ढकेंगे। फिर उसके बाद हम उसे खोलेंगे, फिर इसे देखेंगे कि ये थोड़ा सा हो गया है। अब इसे हम अच्छे से फिर से दोबारा चलाएंगे। इसमें पानी भी छोड़ता है और इसे हमें अच्छे से इसमें हम नमक और हल्दी डाल देंगे तो ये थोड़ा अच्छे से गलने हो गलने लगेगा। अब इसे भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे कि ताकि जो हल्दी नमक मैंने डाला था वो अच्छे से मिल जाए। और उसको आप जो मैंने कड़छी ली थी उसी की सहायता से इसे अच्छे से मैश कर लेना है। फिर इसे मुझे ढक देना है एक मिनट के लिए। फिर दोबारा खोल के देखना है और ये देखिए ये आधा हो चुका है। इसे आप हाँ इस तरह से मैश कर लीजिए ताकि जो थोड़े से खड़े खड़े हैं वो थोड़े से मिक्स हो जाएंगे। फिर इसमें मैंने जो आलू और जो मटर रखा था, पहले साग बना लीजिए, फिर उसको मैश कर लीजिए अच्छे से। तो आलू आलू और मटर को डालिए, फिर उसे एक से एक एक से दो मिनट के लिए पकाइए ढक के, ताकि आलू और मटर मेरा हो जाए। और ये देखिए मैंने ढक दिया है, एक से दो मिनट हो गया और ये मेरा साग रेडी हो गया है। वीडियो थोड़ा स्किप हो गया था, उसके लिए सॉरी। और ये देखिए मेरा साग बन गया है, आलू मटर और पालक का साग। ये बहुत ही टेस्टी बनता है। ये सर्दियों में अक्सर लोग चावल के साथ खाते हैं तो ये बहुत अच्छा लगता है। मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अपने फैमिली फ्रेंड में ज़रूर शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।